सारे भाइयों ने राम राम भाई, मैं हूं तारा देसी पत्रकार धर्मू। और भाई आज बात करांगे नीला रंग का चोगा, भारी भरकम बड़ी बड़ी पगड़ी, और भाई शानदार युद्ध कला, और घोड़े की सवारी, और भाई नंगी तलवार। या पिछाण है भाई निहंग सिखों की, जो पिछले कुछ सालों तक लगातार सुर्खियां में है। आखिर कौन है यह निहंग सिख, और इस मॉडर्न जमाने में भी नंगी तलवार लेकर क्यूकर घूमे हैं, और ये कितना आए हैं और के करे हैं, और जो आम सिख हैं उन तो ये अलग क्यूकर हैं। तो भाई आज इनकी बात करेंगे। निहंग सिख हैं जो मुगल काल में खास तौर पर जो मुगल हैं वह निहंग सिखा ने मगरमच्छ कहा कर दे, क्योंकि मगरमच्छ जो है पानी का सबसे ताकतवर प्राणी हुआ है और उसको हराना जो है वो नामुमकिन है। ठीक इसी तरह युद्ध का मैदान में निहंग सिखा के बारे में भी यह एक कहावत लागू है। और भाई निहंग सिखा के बारे में समझण खातर हमने इतिहास में जाना पड़ेगा, इतिहास को खंगालना पड़ेगा। तो भाई सिख इतिहासकार बलवंत सिंह ढिल्लो इनका बारे में के कहा है, ध्यान तो सुनो। वह न्यू कहा है कि जो यू निहंग शब्द है यू संस्कृत के निशंक शब्द आया है, जिसका मतलब बिना किसी शंका के, यानी कि जिसने कोई शंका ना हो, जिसने कोई भय ना हो। और भाई शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अनुसार निहंग शब्द जो है वो फारसी तो आया है, जिसका मतलब मगरमच्छ। यू जो नाम है यू सिख लड़ाकियां तो ही मुगला ने दिया था। रत्नाकर महंत कोश के मुताबिक निहंग शब्द के और भी कई मतलब हैं, जिस तरह भाई तलवार, कलम, घोड़ा, मगरमच्छ। इसका गिल्ला गिल्ला पूर्ण योद्धा भी जो है निहंग को कहा जाओ है, और वो इसकी कला ते बिरा भी पटे है जो युद्ध कौशल है। आखिर में जो है एक सवाल और खड़ा हो जी है भाई के करया करें हैं ये, और भाई सिखा तो अलग कौम है या इनका मैं के हैं, इसके ऊपर भी बात कर लिया। निहंग सिख जो निहंग जो है वो सिख धर्म का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। और भाई लगभग जो है सालों साल ये अपने डेरा में रख रहे हैं, लेकिन सिख धर्म का जब भी कोई खास प्रोग्राम हो और उस तक जुड़ा कोई त्यौहार हो तो गुरुद्वारा में ये जरूर पहुंचा करें हैं। और इनके कर्तव्य जो है वो सारी चर्चा का विषय बने रहे हैं। और भाई आई साल होली का मौका पे आनंदपुर साहब में जरूर पहुंचे हैं और ओड़े होली खेला करें हैं। मोहल्ला के नाम से भी उस पर्व ने लोग जाने हैं। और भाई होला मोहल्ला में निहंगा के जो कर्तव्य हैं वो काफ़ी रोमांचक हुए हैं और जिन्हें देखने खातर लोग देश विदेश तक भी पहुंचे हैं।
और इसी तरह इनके जो जत्थे हैं सिख धर्म से जुड़े अलग अलग जो पवित्र जो जगह हुए हैं और भी इनके जो प्रोग्राम है और भी अपने अपने जत्थे ने लेकर पहुंचे हैं। और इनमें भी दो डाल की वैरायटी पाई जावे है, यानी कि एक तो भाई ब्रह्मचारी हुए हैं जो शादी नहीं करवाते, और इसे में भाई जो दूसरा गुट हुआ है वो हुआ है गृहस्थ। और जो गृहस्थ नहीं अंग हुए हैं उनकी पत्नी भी उसे तरिया वेशभूषा पर है और उनके जो बालक हैं वह भी उसे बाणे में रहा कर रहे हैं। और खास तौर पर ज़्यादातर ये समूह में रहा कर रहे हैं, झुंडों में। और भाई ज़्यादातर जो है इन लोगों की अगर बात करा तो ये खेती बाड़ी करने वाले लोग हुए हैं और किसान आंदोलन में भारी संख्या में देखे जाने का सबसे बड़ा कारण भी यह है, क्योंकि ये खेती बाड़ी से जुड़े लोग हैं और किसान आंदोलन में भारी तादाद में देखने मिले। अच्छा, इनकी जो पहचान है भाई वो इनके नीले कपड़े वो तो है ही है, लेकिन इसका गिल्ले गिल्ले इनके जो कपड़े हैं वो आम लोगों से अलग क्यों हुए हैं, खास क्यों हुए हैं, इसका पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है। कहानी कितना शुरू हुआ है भाई, सिखों के जो छठे गुरु हैं गुरु हरगोविंद सिंह, उनका टाइम था यह कहानी शुरू हुआ है। तो मुगलों का उस, उस समय मुगलों का टाइम था भाई, और मुगलों का सामना करने के लिए अकालियों की फौज तैयार करी थी गुरु हरगोबिंद सिंह जी ने। और गुरु हरगोबिंद सिंह जी खुद जो है बहुत बड़े योद्धा थे और बावन लड़ाकियां की फौज जो है वो हमेशा उनका चौगरदा रहा कर दी, यह खास बात थी। उस उसे टाइम जो है सिख युद्ध कौशल में माहिर होने लग गए थे, यानी कि जिस समय गुरु हरगोबिंद सिंह ने वो बिगुल बजाया था। और फिर आया भाई गुरु गोविंद सिंह का समय। और न्यू कहा करें भाई, न्यू बतावे हैं कि गुरु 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 गोविंद सिंह जी के चार बेटे थे, अजीत सिंह, जुझार सिंह, जोरावर सिंह और फतेह सिंह। इनमें तो जो फतेह सिंह जो सबसे छोटा बेटा था, ओड़ा तक कहानी शुरू हुआ है भाई। जब तीन बेटे अपना एक दिन जो है युद्ध कौशल, युद्ध कला का अभ्यास करते हुए हैं, तो भाई उस टाइम फतेह सिंह जो है, जो छोटा बच्चा हुआ है, उसका भी लगन लग गया है और वो भी ओड़ा पहुंच जे है और न्यू कहा भाई मन ने भी या युद्ध कला सिखाओ और इसमें मन ने भी शामिल करो। तो तीनों जो बड़े भाई थे वह उसका नहीं देखे हैं और मुस्कुरावे हैं और न्यू कहा भाई बे तो तू छोटा है। यह बात सुनकर साहिबजादे फतेह सिंह जो है उसका चेहरा उतर गया भाई, और वो दौड़ के भीतर गया। भीतर तो उसने नीला रंग का चोला पहना और एक बड़ी सी पगड़ी बांधी ताकि जो कद है जो उन अपने बड़े भाइयों जितना उसका कद काठी दिखण लग जे। तो और ये तैयार हो गया भाई, और एक कृपाण उठा ली और हाथ में एक भाला उठा लिया और भाई भाइयों तो पहुंच गया। बोले, और फिर न्यू बोलिया, बोले इब तो नहीं मैं छोटा।
तो भाई उसका यू रूप देखकर गुरु गोविंद सिंह जी हैं जो, उनने भाई उनके ऊपर बहुत लाड आया और बहुत प्यार आया। और भाई उन्होंने <clears throat> गुरु गोविंद सिंह ने जो है लाडले फतेह सिंह को अपने गले से लगा लिया। गुरु गोविंद सिंह के लाडले फतेह सिंह की जो फौज थी वह आगे चल के भाई लाडली फौज यानी कि निहंग कहलाई। और कहते हैं कि फतेह सिंह का उसमें से जो पहनावा था, जो उस समय का जो पहन रखा था, आज निहंगा की वह खास पिछाण है। वो नीला चोगा या चोला भी कहते हैं जिन्हें उस समय फतेह सिंह ने जो पहनावा पाया था युद्ध कला में अपना सीखण खातर युद्ध कला को, वो पहनावा जो है वो ज़्यादातर जो निहंग जो हैं, निहंग सिख हैं, वह पा रहे हैं भाई। और उसी तरिया जो है पगड़ी और पगड़ी पे फिर चांद तारा देखते होगे तो माथे में, और हाथ में कड़ा और कमर में कटार। कि भाई तलवार तो लेकर आधुनिक जमाने के हथियार इनका दोहरा हुए हैं। और भाई कदे मुगला गिल कदे अफगानिया गिल इन्हें बहुत लड़ाई लड़ी। और भाई गुरु गोविंद सिंह का टाइम में बहुत सी लड़ाइयाँ इन्हें जीती, यानी कि फतेह करी भाई। और भाई गुरु ग्रंथ साहब की और धर्म की रक्षा के लिए जो है इनकी खास बात यह है कि पूरी की पूरी अपनी ज़िंदगी भी जो है वो दाव पर लगा देनी है, पाछे को नहीं हटते। अफगानिस्तान के जो आक्रमणकारी थे अहमद शाह अब्दाली, उनने जब भारत के ऊपर आक्रमण कराया तो निहंग सिखा ने उसकी जो उसकी सेना थी उसको धूल चटान का काम कराया था। महाराजा रणजीत सिंह की जब मैं बात करूं तो उस समय महाराजा रणजीत सिंह की सरकार खालसा का श्रेय जो है वो भी इन्हीं योद्धाओं को जावा है। और निहंग सिख जो है गुरु ग्रंथ साहिब के साथ साथ श्री दसम ग्रंथ साहिब और सर्वलोक ग्रंथ व सिख धर्म के से जुड़े और भी कई ग्रंथ हैं जिनकी मान्यता जो है वो इनमें काफ़ी लोकप्रिय है। सर्वलोक ग्रंथ में युद्ध और शस्त्र विद्या से जुड़ी सिखी और गुरुबाणी का पाठ करना जो है वो और बाणा में रहना इनका खास नियम है। रोजाना जो है हर रोज जो है गुरुबाणी का पाठ इनका मतलब जो है और औरों को भी जो है उस पाठ की शिक्षा करना, बाणी में रहना, ये खास बात इन निहंग सिखा की हुआ है। इनका बारे में एक बात और प्रचलित है कि ये कदे भी कमजोर शब्दों का इस्तेमाल को नहीं करते। बड़े बुजुर्ग न्यू भी बतावे इनके बारे में अक भाई जब किसी ने दूध पी लिया तो ये न्यू को नहीं कहते अक भाई दूध पिया है, ये न्यू कहें पूरा समुद्र पी लिया। इसे युद्ध कौशल के कारण जो है इंडियन आर्मी में इनकी एक खास पहचान है। और भाई अलग तरह जो है सिख रेजिमेंट भी बना रखी है। लेकिन एक निहंग जो है वो हमेशा योद्धा होता है, चाहे वो सेना में हो चाहे ना हो। लेकिन हाल फिलहाल में कुछ ऐसी घटना हुई भाई जिसकी वजह से इन सिख निहंगों के ऊपर बहुत बड़े सवाल उठ गए हैं। और तो हम भी कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखियो कि जिस तरह की जो घटनाएं घटी, चाहे वो दिल्ली बॉर्डर पर लखबीर की हत्या हो या और भी कुछ घटनाएं जो सुनने में आ रही हैं, उन घटनाओं तय इन सिख योद्धाओं की छवि के ऊपर क्या असर पड़ा है, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखियो।